नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित और स्वागत करता हूं knowledge gate की इस नई वीडियो में। तो जैसा आपने टाइटल में देखा है कि वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं कि क्यों आपको gate 2025 का फॉर्म फिल नहीं करना चाहिए। हालांकि आपको पता होगा या जिसको नहीं पता मैं बता देता हूं, ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुके हैं फ्रॉम ट्वेंटी एट्थ ऑफ अगस्त और लगभग एक महीने ट्वेंटी सिक्स सितंबर तक ये चलने वाले हैं। फिर भी बहुत सारे रीजन हैं जिस वजह से आपको ये फॉर्म फिल नहीं करना चाहिए। वो क्या-क्या कारण हो सकते हैं एक बार ध्यान देते हैं। तो पहला पॉइंट जो मैंने लिख के रखा है, क्योंकि ज्यादातर लोग जो, आ, बीटेक कर रहे होते हैं, है ना, उनको एक क्लैरिटी होती है या काइंड ऑफ मन में वो क्लैरिटी बना के रखते हैं कि सर अपने को तो श्योर है, अपने को तो प्लेसमेंट्स के लिए ही जाना है, है ना। तो मैं अभी कम से कम खासकर उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो थर्ड ईयर से जस्ट फाइनल ईयर में आए हैं और कैसे होगा, क्या होगा, अभी क्या प्लानिंग है, कॉलेज में कंपनी आती कि नहीं आती, ऑफ कैंपस ट्राई करेंगे, वो सारी बात बात की है। बट कम से कम ये श्योर है कि GATE में नहीं जाना, हमें तो प्लेसमेंट्स के लिए ही तैयारी करनी है और कुछ भी करके प्लेसमेंट क्रैक करना है। कुछ लोगों ने हो सकता है उसकी तैयारी करनी शुरू भी कर दी हो, कुछ लोग हो सकता है अभी आगे प्लान बना रहे हो। तो ये वाले लोग हैं जिनको लॉजिक ऑफ लॉजिकल क्लैरिटी हो सकती है। उसके अलावा कुछ और ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो you know they are not exactly sure about placement, but government job, SSC है, बैंक पीओ है और बहुत सारे स्टेट लेवल के जॉब्स होते हैं, उनको गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी करनी है और उनको भी श्योरिटी है कि या तो फाइनल ईयर में हो सकते हैं तो पास आउट हो सकते हैं। कुछ लोग थर्ड ईयर से भी प्रिपेयर करना शुरू कर देते हैं, सर हमको भी क्लैरिटी कि GATE एग्जाम हमारे लिए नहीं है और हम हमारा जो प्लान है हम उसी से आगे बढ़ेंगे। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अभी सेकेंड ईयर से थर्ड ईयर में आए होंगे, हाँ हमारा प्लान तो है GATE लिखने का, बट अभी थर्ड ईयर में लिखने से क्या फायदा, सुना है कुछ लोग लिखते हैं बट अभी कोई फर्क नहीं पड़ता, तो अपन अच्छे से तैयारी करेंगे। देखो आधी अधूरी तैयारी करने से एग्जाम लिखने में वैसे भी कोई मतलब नहीं है ना सर, और हम तो जो काम करते हैं बहुत अच्छे से ही करते हैं, तो हम फॉर्म फिल करेंगे सीधे फाइनल ईयर में अगले साल और gate 26 में एक बार देंगे बट इसको खत्म कर देंगे, है ना। और ऐसे और बहुत सारे कारण हो सकते हैं। अब मैं दो आइडियाज आपको याद दिलाता हूँ। देखिए, एक पॉइंट हो सकता है कि आपका एकदम प्लान, जो भी आपकी अंडरस्टैंडिंग है, जो भी आप, आपकी समझ है, उसके हिसाब से आपको पता है कि GATE आपके लिए नहीं है और आप फॉर्म फिल नहीं करते और जो भी आपकी प्लानिंग है उसके साथ आप आगे बढ़ते हो और सक्सेसफुल हो जाते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन, अ, आप में से कितने लोग इस बात को मानेंगे कि अब तक न जाने बचपन से अब तक इवन कॉलेज के अंदर भी कितने बार आपके कितने प्लान चेंज हो चुके हैं। अब मान लीजिए कि आप फॉर्म फिल नहीं करते, है ना, और प्लेसमेंट्स में तो मैं खासकर हर साल देखता हूँ, बहुत सारे बच्चों से बात करता हूँ, प्लानिंग तो सबकी होती है बट सबका प्लेसमेंट नहीं हो पा रहा होता, है ना। हर साल लगभग 18 लाख स्टूडेंट पास आउट हो रहे होते हैं, जिसमें से लगभग 9 से 10 लाख स्टूडेंट्स वो हैं जो IT के अंदर अपना करियर देख रहे होते हैं और उसमें से हार्डली दो ढाई लाख की जॉब लग पाती है। मैं कम पैकेज से ज्यादा पैकेज तक सब कुछ जोड़ रहा हूँ। जो बचे 6-7 लाख है, प्लान तो उनका भी यही था कि उनको IT field के अंदर जॉब चाहिए बट उनको जॉब लग नहीं पाई और अभी उनको नहीं पता कि उनका बैकअप प्लान क्या, क्योंकि शायद उसके बारे में सोचा नहीं था। तो अगर आपने जो भी प्लान बनाया अगर आप उसमें फेल हुए, फिर आप सोचते हैं अच्छा यार एक काम करते हैं GATE का पेपर भी देके देखते हैं, बट GATE का तो फॉर्म फिल नहीं किया था क्योंकि उसकी डेट आपकी जा चुकी है, है ना। तो इससे अच्छा एक दूसरा सिनेरियो मैं आपको बताता हूँ। आपको पेपर लिखना हो नहीं लिखना हो, छोड़ दीजिए उस बात को, अभी डेट है, कम से कम फॉर्म जरूर फिल कर दीजिए। मैं आपसे पेपर लिखने के लिए नहीं कह रहा। जनरल कैटेगरी इट इज 1800, अगर आप कैटेगरी से हैं या फिजिकल वाली कैटेगरी में आते हैं तो आपका सिर्फ 900 रुपीज फीस है। आजकल तो चार लोग एक बार बैठ के पिज्जा खाते हैं तो इतना बिल आ जाता है, है ना। लेकिन पॉइंट क्या है, अगर worst of the worst case 1% कुछ भी गड़बड़ हुई बाद में आपकी प्लानिंग में, आपकी अंडरस्टैंडिंग में, या समय के साथ आपकी समझ चेंज हो गई, जो कि कई बार बच्चों की होती है, तब आपके पास ऑप्शन होगा फरवरी में पेपर लिखने का। अभी पेपर में 4-5 महीने हैं, तो अभी आपके दिमाग में वो अंडरस्टैंडिंग नहीं है कि उस समय एग्जैक्टली क्या होगा, 5 महीने आगे का कोई नहीं बता सकता। तो दरअसल ये वीडियो मैंने आपको इसलिए बनाई है और समझाने के लिए बनाई है, आप अपने प्लान में कितने भी श्योर क्यों ना हो, बट उसका जो ऊपर बैठा ना उसका प्लान कुछ और हो सकता है। जब वो अपना प्लान चेंज करता है तो आपके दिमाग, आपकी समझ, आपका प्लान भी चेंज हो जाता है। तो 26 ऑफ सितंबर फाइनल डेट है। मैं कहता हूं कि अभी 15 सितंबर से पहले, कल टीचर्स डे है, बहुत अच्छा दिन है, फॉर्म फिल कर लीजिए जल्दी से जल्दी। कुछ लोग हो सकता है ये पता भी ना हो GATE क्या है, तो थोड़ा सा गूगल करिए, मेरी बहुत सारी वीडियोस आपको मिल जाएंगी। और मैं ये भी नहीं कह रहा कि फॉर्म फिल कैसे करना है, हालांकि मैं लिंक डाल दूंगा वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन आप चेक कर सकते हैं। ज़्यादातर बहुत सारे लोगों ने ऑलरेडी वीडियोस बनाई होंगी और बाकी फॉर्म फिल करना आजकल कोई बड़ी बात नहीं है। तो 2 घंटे का काम है, थोड़े से पैसे लगेंगे, फॉर्म फिल कर लीजिए, बैकअप प्लान आपके पास रहेगा। बाद में मन नहीं होगा पेपर लिखने का तो मत जाइएगा, लेकिन इसको बना के रख लीजिए, बिकॉज बाद में कोई ऑप्शन नहीं है। 26 सितंबर के बाद कोई प्लान बनाना भाई, तो फिर मौका एक साल के बाद 2026 में मिलेगा, है ना। बाकी आ, हम तो ऑलरेडी यूट्यूब पे भी कंटेंट डाल रहे हैं और अपना प्रीमियम कोर्स GATE गाइडेंस भी चला रहे हैं। अगर उसको ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। बाकी यहाँ पे आपको ऊपर क्यूआर कोड भी नजर आ रहा होगा, इसको स्कैन करके सीधे आप हमसे आ, बात कर सकते हैं, हमारी टीम से बात कर सकते हैं। कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन है फॉर्म फिल करने में या GATE प्रिपरेशन में या हमारा बैच ज्वाइन करना चाहते हैं, जैसे भी, है ना। लेकिन हाथ जोड़ के निवेदन आपसे, फॉर्म जरूर फिल करिएगा, बिकॉज फिर ये मौका नहीं मिलेगा। चलिए, थैंक यू सो मच। भगवान आप सभी को खुश रखे। जय हिंद, जय भारत।